हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Gkwithme में। तो आज हम पढ़ना शुरू करेंगे सभी देश, उसकी राजधानी और उसकी currency के बारे में। मतलब जितनी Countries हैं, Capitals हैं और उसकी currencies के बारे में आज हम इस वीडियो में पढ़ना शुरू करेंगे। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहले क्या दिया गया है? सबसे पहले हमारे पास है संयुक्त राज्य अमेरिका, मतलब यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जो है वो 50 स्टेट से मिलके बना है, मतलब इसकी जो 50 स्टेट्स है उनको मिलाकर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका बना है। ठीक है, तो इसकी कैपिटल क्या है हमारे पास? इसकी कैपिटल आती है वॉशिंगटन डीसी। क्या है अमेरिका की कैपिटल? वॉशिंगटन डीसी। डीसी का मतलब क्या है? डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया। वहाँ पे एक कोलंबिया स्टेट है, उसकी डिस्ट्रिक्ट्स, मतलब district of Columbia, Washington DC. और यहाँ की currency क्या है? डॉलर। क्या है यहाँ की currency? डॉलर। ये सबको ही पता है अमेरिका की currency डॉलर है, क्योंकि अमेरिका का जो नाम है वो आ, मतलब सबसे पावरफुल Countries में लिया जाता है। तब इसको कैसे याद रखेंगे? जो इसकी राजधानी है, मतलब जो इसकी कैपिटल है वो डीसी। डीसी क्या लगाता है? डीसी को क्या चाहिए? डॉलर चाहिए। क्या चाहिए डीसी को? डॉलर। तो अमेरिका की जो कैपिटल है वो है डीसी और इसकी जो currency है वो क्या है? डॉलर। क्या है? डॉलर। इसके बाद आता है रशिया। रशिया रशिया आपको पता है एरिया वाइज वर्ल्ड की सबसे बड़ी country है, सबसे ज़्यादा बड़ा एरिया रशिया का है। ये यूरोप और एशिया दोनों कॉन्टिनेंट में पड़ती है। इसकी जो राजधानी है, मतलब जो इसकी कैपिटल है वो क्या है? मॉस्को। क्या है रशिया की कैपिटल? मॉस्को। क्या है? मॉस्को। और इसकी currency क्या है? रूबल। क्या है इसकी currency हमारे पास? रूबल। रशिया की currency क्या है हमारे पास? रूबल। र से रशिया, र से रूबल। और इसकी कैपिटल क्या है? मॉस्को। तो रशिया की कैपिटल क्या है? मॉस्को। और इसकी currency क्या है? रूबल। र से रशिया, र से रूबल। इसके बाद आता है चाइना। चाइना का तो नाम आप सभी जानते हैं, हमारा पड़ोसी देश भी हो गया चाइना। चाइना की कैपिटल क्या है? इसकी कैपिटल है बीजिंग। इसको तो वैसे भी कौन भूल सकता है, कोरोना लेके आया था ये। चाइना की कैपिटल क्या है? बीजिंग। क्या है? बीजिंग। और इसकी currency क्या है? युआन। क्या है इसकी currency? युआन। क्या है इसकी currency? Yuan. China Beijing yuan, China Beijing yuan. China busy है युवा रहने में। क्या है चाइना? बिजी है युवा रहने में। चाइना बिजी है युवा रहने में, इसकी ट्रिक है। इसके बाद आता है जापान। जापान की क्या है? टोक्यो। क्या है जापान की? टोक्यो। और इसकी कैपिटल क्या है? येन। क्या है? येन। टोक्यो ओलंपिक्स भी हुए थे अभी। तो जापान की करंट जो कैपिटल है वो टोक्यो है और इसकी जो currency है वो येन है। तो आप मतलब आप इसको भूल जाएंगे, जैसे चाइना की युआन है, जापान की येन है, तो मतलब इसमें थोड़ा कंफ्यूजन रहता है, तो इसको ऐसे याद रख लीजिएगा। जो चाइना है, चाइना जो है वो दो अक्षर का है, पर उसकी कैपिटल, उसकी जो currency है वो कितनी है? तीन लेटर की है। चाइना की जो currency है वो तीन लेटर की है और जापान खुद कितने लेटर का है? तीन लेटर का, और इसकी currency दो लेटर की है, मतलब अपोजिट्स हैं। तो इसको ऐसे याद रखिएगा, चीन दो अक्षर का है, तीन अक्षर इसकी currency है। जापान तीन अक्षर का है, इसकी currency दो अक्षर की है। जापान, येन, चीन, युआन। ठीक है, इसके बाद आता है तो अब है हमारे पास कनाडा। क्या है? कनाडा। कनाडा की कैपिटल क्या है? ओटावा। क्या है कनाडा की कैपिटल? ओटावा। और इसकी currency क्या है? डॉलर। क्या है इसकी currency? डॉलर। तो ये नॉर्थ अमेरिका में पड़ता है और वो भी अमेरिका, मतलब ये अमेरिका से ऊपर है कनाडा। और कनाडा की कैपिटल क्या है? ओटावा। और इसकी currency क्या है? डॉलर। जैसे अमेरिका की भी डॉलर थी और कनाडा की भी क्या है? डॉलर है। दोनों पास पास लगते हैं, तो दोनों की currency भी क्या है? सेम है। तो कनाडा की कैपिटल क्या है? ओटावा। और इसकी currency क्या है? डॉलर। क्या है इसकी currency? डॉलर। इसके बाद आता है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया की जो कैपिटल है वो क्या है? कैनबरा। क्या है ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल? कैनबरा। इसके बाद आता है उसकी currency क्या है? ऑस्ट्रेलियाई डॉलर। ऑस्ट्रेलिया की जो currency है वो ऑस्ट्रेलियाई डॉलर, मतलब वहाँ पर ऑस्ट्रेलियाई डॉलर चलता है और इसकी कैपिटल है कैनबरा। क्या है ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल? कैनबेरा। क्या है ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल? कैनबरा। इसके बाद आता है न्यूजीलैंड। क्या आता है? न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड की है वेलिंगटन। क्या है न्यूजीलैंड की कैपिटल? वेलिंगटन। और इसकी currency है न्यूजीलैंड डॉलर, मतलब न्यूजीलैंड का जो डॉलर है वो वहाँ पर चलता है। न्यूजीलैंड जो है उसको क्या कहा जाता है? दक्षिण का ब्रिटेन, साउथ का ब्रिटेन है ये, क्योंकि जो न्यूजीलैंड है ये छोटा सा मतलब क्या है, एक द्वीप है, आइलैंड है, और इसके झंडे पर जो है वो ब्रिटेन का झंडा भी लगा हुआ है। ये वो उन्होंने परमिशन लेके लगाया हुआ है न्यूजीलैंड वालों ने, तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है? दक्षिण का ब्रिटेन भी कहा जाता है। और ये अपनी कैपिटल इसकी क्या है? वेलिंगटन। क्या है? वेलिंगटन। नया सा नाम है न्यूजीलैंड की कैपिटल क्या है? वेलिंगटन। और इसकी जो currency है वो क्या है? न्यूजीलैंडी डॉलर, मतलब न्यूजीलैंड का डॉलर है। ठीक, इसके बाद आता है बेलारूस। बेलारूस क्या है? बेलारूस, बेलारूस की जो है मतलब कैपिटल वो है मिन्स्क। क्या है? मिन्स्क। और इसकी currency है रूबल। क्या है इसकी currency? रूबल। जो बेलारूस है वो देखो इसके नाम में रूस, पीछे रूस है, जैसे रूस की रूस की currency क्या थी? रूबल। उसी तरह बेलारूस की currency क्या है? रूबल। दोनों की currency क्या हो गई? रूबल। जिस तरह रशिया की जो कैपिटल थी वो क्या थी? मॉस्को, और इसकी कैपिटल है मिन्स्क। दोनों की मामा से शुरू होती है, बेलारूस की मिन्स्क और इसकी भी मिन्स्क। बेलारूस की मिन्स्क और रशिया की मॉस्को, तो दोनों की म से शुरू थी और दोनों की currency भी क्या है? रूबल है। क्या है दोनों की currency? रूबल। आता है जर्मनी। जर्मनी, जर्मनी की कैपिटल क्या है हमारे पास? बर्लिन। क्या है जर्मनी की कैपिटल? बर्लिन। और इसकी currency क्या है? यूरो। यूरो currency क्यों है? क्योंकि ये एक यूरोपियन country है। जितनी भी यूरोपियन Countries हैं उन सबकी जो currency है वो मोस्ट ऑफ आपको यूरो देखने को मिलेगी। तो जर्मनी तीन अक्षर का नाम है जर्मनी, इसकी कैपिटल भी कितने अक्षर की है? तीन अक्षर की, और ऊपर र र है दोनों के। जर्मनी बर्लिन। क्या है जर्मनी की कैपिटल? बर्लिन। और जर्मनी क्या है? एक यूरोपियन country है और इसकी कैपिटल, इसकी जो currency है वो भी हमारे पास क्या है? यूरो है। क्या है? यूरो। इसके बाद आता है फ्रांस। फ्रांस, फ्रांस की कैपिटल क्या है आपके पास? पेरिस। क्या है? पेरिस। फ्रांस किससे खत्म होता है? स से। इसकी कैपिटल भी किससे खत्म होती है? स से। तो फ्रांस की कैपिटल क्या है हमारे पास? पेरिस। पेरिस क्या है? फैशन नगरी है। ठीक है, इसकी currency क्या है? यूरो। क्या है इसकी currency? यूरो, क्योंकि फ्रांस भी एक यूरोपियन country है इसलिए इसकी कैपिटल भी क्या होगी? यूरो। इसके बाद आता है यूके, यूनाइटेड किंगडम, मतलब यूनाइटेड किंगडम यूके।
तो अब मैं आपको बताऊँगी जो यूके है वो आ, किस किस से मिलके बना है। तो यूके मिलके बना वेल्स से, स्कॉटलैंड से और वेल्स, स्कॉटलैंड और ब्रिटेन और थोड़ा सा उत्तरी भाग किसका, आयरलैंड का। तो ये चारों मिलके ब्रिटेन बनाते हैं, मतलब सॉरी यूनाइटेड किंगडम बनाते हैं, यूके बनाते हैं। इनकी कैपिटल क्या है? लंदन। क्या है इनकी कैपिटल? लंदन। यूके की कैपिटल लंदन और यहाँ की currency जो है पौंड है। वैसे जो यूके है वो भी क्या है, यूरोपियन Countries है, बट इसने अपनी currency को चेंज शुरू से लेकर अब तक नहीं किया। इसकी जो currency है वो पौंड ही है, स्टर्लिन पौंड। क्या इसकी currency स्टर्लिन पौंड है? यूके की currency स्टर्लिन पौंड है। इसके बाद आता है नीदरलैंड। क्या है नीदरलैंड? नीदरलैंड किसके लिए फेमस है? नीदरलैंड जो फेमस है वो हीरे काटने के लिए फेमस है। जो नीदरलैंड है वो किसके लिए फेमस है? हीरे काटने के लिए। और इसकी जो कैपिटल है वो है एम्स्टर्डम। क्या है? एम्स्टर्डम। नीदरलैंड की कैपिटल क्या है? एम्स्टर्डम। और इसकी currency क्या है? यूरो। इसकी currency यूरो क्यों है? क्योंकि ये भी एक यूरोपियन country है। अब आपको ये याद रखना पड़ेगा, क्योंकि आपको इसके लिए मैप देखना पड़ेगा कि कौन सी जो country है वो यूरोपियन country है। इसकी मोस्ट ऑफ यूरोपियन country की currency आपको यूरो देखने को मिलेगी। जो नीदरलैंड है उसकी कैपिटल एम्स्टर्डम है और इसकी currency यूरो है। तो इसको याद करने का एक तरीका बताती हूँ मैं आपको। जो नीदरलैंड है, नीदरलैंड के लोग एम्स्टर्डम, आम जैसा शब्द लग रहा है आपको, नीदरलैंड के लोग आम खाते हैं यूरो में। आम किस में खाते हैं? यूरो में। यूरो लेके जाते हैं और आम लेते हैं। नीदरलैंड के योग लोग यूरो से आम लेते हैं। तो इसकी ये ट्रिक है। इसके बाद आता है इटली। इटली इटली को तो आपने बहुत बार नाम सुना होगा इटली का, ठीक है। इटली की जो राजधानी है, मतलब जो कैपिटल है, इटली की कैपिटल क्या है? रोम। क्या है इटली की राजधानी? रोम। और इसकी currency क्या है? यूरो। क्या है इटली की currency? यूरो है। क्या है इटली की currency? यूरो। तो इटली रोम यूरो। क्या है इटली की? इटली की रोम रोम में यूरो बसता है। क्या बसता है इटली के रोम रोम में? यूरो बसता है। इसके बाद आता है दक्षिण कोरिया। दक्षिण कोरिया की जो कैपिटल है वो क्या है? सियोल। क्या है दक्षिण कोरिया की कैपिटल? सियोल। और यहाँ की currency है, दक्षिण कोरिया की currency है वॉन। क्या है? कोरियाई वॉन। इसकी currency क्या है? वॉन। दक्षिण कोरिया जो ऐसा देश है जिसके रिश्ते सभी देशों के साथ बहुत अच्छे हैं और बजाय कि उत्तर कोरिया के। उत्तर कोरिया एक ऐसा देश है जो मतलब जिसकी जो इकोनॉमी है वो कैसी है? क्लोज्ड इकोनॉमी है। किसी भी देश के साथ कोई भी रिलेशन नहीं रखता, अपने आप परमाणु परीक्षण करता रहता है। तो उत्तर कोरिया, अब आता है उत्तर कोरिया। उत्तर कोरिया की जो राजधानी है, मतलब जो कैपिटल है वो प्योंगयांग। उत्तर कोरिया ने सबकी पूंगी बजा रखी है, ये ट्रिक है पड़ा और कुछ नहीं है। उत्तर कोरिया ने सबकी पूंगी बजा रखी है और वोन मतलब इसकी currency क्या है? वोन। ये तो दोनों याद रख लीजिएगा, दोनों की currency वोन है। उसकी दक्षिण वोन, इसकी उत्तरी कौन, उत्तरी वोन। इसके बाद आता है इजराइल। इजराइल इजराइल की जो राजधानी है वो जेरूसलम, मतलब जो इसकी कैपिटल है वो है जेरूसलम। जेरूसलम को कहा जाता है पवित्र भूमि का देश। क्या कहा जाता है? पवित्र भूमि का देश। इसकी जो currency है वो है शैकेल। क्या है इसकी currency इसराइल की? शैकेल। इसराइल की currency क्या है? शैकेल। और इसराइल की कैपिटल क्या है हमारे पास? जेरूसलम। जेरूसलम क्या है? पवित्र भूमि का देश है। तो इसको ऐसे याद रख लीजिएगा। तो आज की क्लास हमारी यहीं पर ख़त्म होती है। तो नेक्स्ट जो भी रह गई हैं country, कैपिटल और currency, उनकी क्लास आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगी।
अगर आपको मेरी क्लास पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.